नमस्कार, स्वागत है आपका myjyotish में। हिंदू धर्म में Jyotish की बहुत मान्यता है और उसमें से भी वास्तुशास्त्र की अपनी मान्यता और कई फ़ायदे हैं। वास्तुशास्त्र की कुछ छोटी छोटी से तरीके अपनाकर हम अपने जीवन में होने वाली अनेकों परेशानी से छुटकारा पा सकते हैं। आइए आज जानेंगे हम वास्तुशास्त्र के अनुसार हमें अपने घर में तस्वीर और पेंटिंग को किस दिशा में लगाना चाहिए। अपने सभी शैक्षणिक सर्टिफिकेट और डिग्रियों को दक्षिण हिस्से में रखें। दक्षिण दिशा का संबंध अंक तीन और नौ से है, इसलिए आप दक्षिण हिस्से में जब तस्वीरें या पेंटिंग लगाएं तब उन्हें तीन या नौ के समूह में रखें। इन तस्वीरों को लाल रंग के फ्रेम में लगा कर रखें, इससे आपके आसपास सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बढ़ता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार जीवित व्यक्ति की तस्वीर या पेंटिंग पश्चिम दिशा में लगानी चाहिए, वहीं दिवंगतों की तस्वीर या पेंटिंग दक्षिण दिशा में लगानी चाहिए। नवविवाहित जोड़ों की फ़ोटो या पेंटिंग कमरे की उत्तर दिशा या उत्तर दक्षिण कोने में लगानी चाहिए, इससे रिश्ते में प्यार बढ़ता है। घर में हमेशा उदय होते सूर्य की तस्वीर और पेंटिंग लगानी चाहिए। भूलकर भी अस्त होते सूर्य, डूबते जहाज, युद्ध के दृश्य और लड़ाई वाली पेंटिंग को ना लगाएं, इससे घर में क्लेश बढ़ता है। बच्चे, लैंडस्केप या जंगल आदि ऐसी पेंटिंग को पश्चिम दिशा में लगानी चाहिए, यह शुभ मानी जाती है। कभी भी भूलकर अपने घर में सूर्यास्त होती फोटो या पेंटिंग को नहीं लगाना चाहिए, इससे पारिवारिक क्लेश बढ़ता है और स्वास्थ्य में भी नुकसान होता है।